अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे कढ़ी। फ्रेंड्स, हर जगह की कढ़ी का अलग जायका, अलग तरीका होता है, लेकिन यकीन मानिए आज की कढ़ी खाने के बाद आप भूल जाएंगे कि ये कहाँ की कढ़ी है। सिर्फ आपको याद रहेगा इसका लजीज सा जायका और चटपटा सा टेस्ट, क्योंकि फ्रेंड्स ये बनी है बहुत ही यूनिक स्टाइल से। इसमें आपको पंजाबी कढ़ी, मारवाड़ी कढ़ी और यूपी कढ़ी, तीनों कढ़ी का टेस्ट भी मिलेगा। और यकीन मानिए चौथा टेस्ट जो डेवलप हुआ है वो बहुत ही ज़्यादा जायकेदार है। तो आप खुद डिसाइड कीजिएगा कि ये कहाँ की कढ़ी है और कितनी ज़्यादा लजीज है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बनाएंगे कढ़ी के लिए पकौड़े, जिसके लिए यहाँ पर हमने लिए एक आड़ी बारीक कटी हुई प्याज, एक बंच हरा धनिया, चार से पाँच हरी मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और नमक। और यहाँ पर हमने लिया है फोर टेबल स्पून बेसन और ये सभी चीज़ें हमने इसी में ऐड कर ली है और इसे अब हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो थोड़ा स्पीड में है ताकि आप लोग बोर ना हो और मेरी वीडियो को पूरा देखें और बहुत सारा प्यार दें, इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स, आपको किस तरह से वीडियो देखना अच्छा लगता है प्लीज़ एक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इस बैटर को फ्रेंड्स बहुत अच्छी तरह से फेंटना है जब तक ये फ्लफ़ी ना हो जाए कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटर हमारा बिल्कुल रेडी है। इसे हम मीडियम हॉट ऑयल में डालकर अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमने पैन लिया है वो बिल्कुल फैला हुआ है। गहरे पैन में आपको इसे नहीं डालना है, नहीं तो आपके पकौड़े जो हैं वो फूलेंगे नहीं। और तेल का लेवल पकौड़ों के हाफ रहना चाहिए, थोड़े से पकौड़े तेल के ऊपर रहना चाहिए, जिससे उनके अंदर से एयर निकलती है और वो बिल्कुल अच्छी तरह से फ्लफ़ी से फूल जाते हैं कुछ इस तरह से। तो ये देख सकते हैं आप, बहुत ज़बरदस्त से हमारे पकौड़े बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और मेरी वीडियोस को फ्रेंड्स एंड फैमिली में भी ज़रूर शेयर करें। और मेरे चैनल पर आपको बहुत सी बजट फ्रेंडली रेसिपीज़ मिलेंगी, तो प्लीज़ चैनल पर विजिट ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे जो पकौड़े हैं बिल्कुल परफेक्टली गोल्डन कलर के फ्राई हो चुके हैं। तो इन्हें हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत अच्छी तरह से हमारे पकौड़े फ्राई हो चुके हैं। अब हम तैयार करेंगे कढ़ी का बैटर। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक बोल लिया है जिसे नाप कर एक बोल हमने बेसन लिया है और उसी बोल से नाप कर दो बोल हमने दही लिया है, जो कि काफ़ी हद तक खट्टा है। अगर आपका दही खट्टा नहीं है तो आपको तीन बोल इसमें दही डालना होगा। थोड़ा सा पानी डालेंगे, इसे अच्छी तरह से ब्लेंड कर लेंगे कुछ इस तरह से। अगर आप जार में डालकर मिक्सर में ब्लेंड करेंगे तो कुछ इस तरह से आपका जो बैटर है वो बिल्कुल स्मूथ सा और बिल्कुल बढ़िया सा तैयार होगा। फ्रेंड्स, बहुत कम टाइम लगेगा इसे अच्छी तरह से फेंटने में। तो आगे कितना पानी डालना है ये हम वीडियो में आगे बताएंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर एक वेसल में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, क्योंकि फ्रेंड्स कढ़ी में ज़्यादा तेल नहीं पड़ता है और थोड़ा तेल हम तड़के में भी यूज़ करेंगे। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम मेथी दाना ऐड करेंगे और उसके बाद ginger garlic paste one teaspoon add करेंगे और इसी तेल में हम सूखे पाउडर मसाले ऐड कर लेंगे डायरेक्टली, जिसमें है वन टीस्पून लाल मिर्च, वन टीस्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून नमक।
मसालों को डालते ही हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और ये देख सकते हैं आप अच्छी तरह से मसाला हमारा भुन गया है। जो हमने बैटर तैयार करके रखा था वो इस पॉइंट पर हम ऐड कर लेंगे। और फिर उसके बाद इसमें जो हमने पानी ऐड किया है फ्रेंड्स, वो बेसन से पाँच गुना ज़्यादा लेंगे हम। और आपको इस बात का ख्याल रखना है कि आप जितना ज़्यादा लिक्विडी ये बैटर बनाएंगे उतना ही ज़्यादा आपको इसे पकाना पड़ेगा और जितनी ही अच्छी तरह से आप कढ़ी को पकाएंगे उतनी ज़्यादा जायकेदार और परफेक्ट आपकी कढ़ी बनेगी। फ्रेंड्स, कढ़ी का मतलब होता है काढ़ना और काढ़ने का मतलब आप जानते हैं किसी चीज़ को इतना ज़्यादा पकाना कि उसकी क्वांटिटी आधे हो जाए या काफ़ी हद तक कम हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको उबलते हुए काफ़ी टाइम हो चुका था, काफ़ी हद तक हमारी कढ़ी गाढ़ी हो चुकी थी, तो हमने इसमें जो पकौड़े हैं उसे भी ऐड कर दिया है। तो फ्रेंड्स, अब बारी आती मेन स्टेप की, जो है कढ़ी में तड़का लगाने की। सबसे पहले चार से पाँच सूखी लाल मिर्च लेना है और सूखी धनिया लेनी है। यहाँ पर वन टीस्पून वन टीस्पून ज़ीरा लेना है। वन टीस्पून यहाँ पर हमने सरसों के दाने लिए थे, वन टीस्पून हींग ली है और हमने ली है वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, जिसको हम लास्ट में ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं आप, कढ़ी हमारी धीमी आंच पर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने तड़का तैयार करके रखा है और फ़ौरन ही इसे हम बंद कर देंगे, जिससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी तरह से कढ़ी में लॉक हो सके। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल परफेक्ट, डिलीशियस और बहुत ही ज़्यादा जायकेदार सी हमारी कढ़ी तैयार है। इसे हम सर्व करेंगे चावल के साथ। फ्रेंड्स, अगर आप भी कढ़ी के शौकीन हैं तो प्लीज़ एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा। लाजवाब और बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त ये कढ़ी तैयार हुई है। आप हर तरह की कढ़ी बनाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा जायकेदार ये कढ़ी आपको लगेगी। बिल्कुल सॉफ्ट स्पंजी से इसके जो पकौड़े हैं वो बने हैं फ्रेंड्स। बहुत ही लाजवाब कढ़ी बनी है। एंजॉय करें गर्मा गर्म कढ़ी चावल के साथ। Thanks for watching everyone. अल्लाह हाफिज़।